नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, मैं आपका सुरेंद्र कुमार हितवाल फिर आज आपके लिए खास जानकारी लेकर आया हूँ। प्यारे विद्यार्थियों, जैसा आपका एक सपना था, सभी का एक सपना होता है कि मैं एक सरकारी नौकरी की चाहत रखता हूँ या एक सरकारी नौकरी जो मैं प्राप्त करना चाहता हूँ, उसी कड़ी और जो संघर्ष जो आप करते हैं प्यारे विद्यार्थी, उसमें आज अपन चर्चा करने वाले हैं। प्यारे विद्यार्थियों, पिछले 10-15 दिनों से आपकी एक बहुत गहन मांग थी कि सीईटी जो एक पात्रता परीक्षा है राजस्थान के अंतर्गत, जिसमें आठ दस एग्जाम्स उसके अंतर्गत आयोजित किए जाएँगे। तो विद्यार्थी, पहले जो सीईटी आपका पिछला सीईटी था उसमें आपके माइनस मार्किंग नहीं था, मतलब नेगेटिव मार्किंग नहीं था। विद्यार्थियों, आप सबके सहयोग से और हम सब लोगों के सहयोग से जो आपका सीईटी का जो सपना था, उस सीईटी के सपने में आप लोगों की चाहत थी कि इसमें नेगेटिव मार्किंग है उसको हटाया जाए। आप लोगों ने ट्विटर पे भी ट्रेंड किया, इसके अलावा आपने लिखित में भी दिया, इसके साथ में हम जैसे युवा साथियों ने भी आप लोगों का साथ दिया और आप लोगों का साथ भी हमें बहुत विशेष स्नेह के साथ प्राप्त हुआ। तो ये जो स्नेह आपका प्राप्त हुआ उसी को ध्यान में रखते हुए राजस्थान सरकार और जो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड है उसके तत्वाधान में जो अपन चर्चा कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, तो बोर्ड ने इसमें जो नेगेटिव मार्किंग थी उसको हटा दिया गया है। इसके लिए अपन सबसे पहले तो राजस्थान सरकार को बहुत धन्यवाद देंगे। इसी के साथ में जो युवा साथी हैं, युवा पीढ़ी है, जो तूफानी युवा हैं, जो कंपिटेटर है राजस्थान के, उन्होंने भी इसमें बहुत मेहनत की, आप लोगों का बहुत स्नेह इसमें रहा, तो आप सब लोग भी इसमें बधाई के पात्र हैं। और अब जो आपका आगामी सीटी के एग्जाम्स होंगे सितंबर अक्टूबर में, जैसे स्नातक के और ट्वेल्थ लेवल के, उन एग्जाम्स में आपको नेगेटिव मार्किंग नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग यहाँ से हट चुका है। ऐसा आपको ट्वीट के माध्यम से आलोक राज, जो कि राजस्थान जो आपका कर्मचारी चयन बोर्ड है उसके माननीय अध्यक्ष हैं, उन्होंने ये ट्वीट करके बताया है कि कुछ ही आगामी दिनों में, घंटों में आपको ऐसा लेटर प्राप्त होगा, ऐसा एक पत्र प्राप्त होगा जिसमें ये देखने को मिलेगा कि अब सीटी में नेगेटिव मार्किंग आपको नहीं मिलेगा। विद्यार्थियों, हमने पहले भी वीडियो के माध्यम से और आपको सोशल मीडिया के माध्यम से आपसे चर्चा हुई थी कि बच्चों सीटी का जो एग्जाम है इसमें आप लोगों का जो नेगेटिव मार्किंग का जो इश्यू है इसको जल्दी ही हटा दिया जाएगा। इसकी बहुत सारी आलोचनाएँ बोर्ड ने भी झेली हैं। जब भी सभी विषय विशेषज्ञ थे उन्होंने ये चीजें बोली कि इस पात्रता परीक्षा में नेगेटिव मार्किंग नहीं रखी जाए, ठीक है, क्योंकि इससे आपको ऐसे तो है नहीं कि एक सीधा कोई कंपटीशन फाइट करने का मौका मिल रहा है, क्योंकि इससे आप एक एलिजिबल होंगे अन्य एग्जाम को देने के लिए। तो आज का ये दिन बहुत खुश आपके लिए, क्योंकि सीईटी में अब आपको नेगेटिव मार्किंग नहीं मिलना है, नहीं देखने को मिलेगा। तो बोर्ड अध्यक्ष का भी स्वागत और राजस्थान सरकार का भी, और जो बड़े सीनियर जिन्होंने इसके ऊपर बहुत शानदार निर्णय लिया, तो उन सब लोगों ने इसका एक बहुत अच्छा और जोरदार एक तूफानी अंदाज में अपनी परफॉर्मेंस दी। तो ये सब चीजें देखने को मिली। विद्यार्थी, एक चीज आप विशेष ध्यान रखेंगे कि अभी जैसे आपने एलडीसी का एग्जाम देखा था कि इकतालीस परसेंट के आउट ऑफ़ सिलेबस से आए हैं। फिर अध्यक्ष बोर्ड ने ये भी बोला कि सिलेबस एक बहुत बड़ा होता है आपका और आपने पढ़ा है। देखो, मैं आपको विद्यार्थी एक चीज बता दूँ, बड़ी इंटरेस्टिंग चीज बता दूँ कि बोर्ड अध्यक्ष का ये बोलना बिल्कुल गलत है। गलत इसलिए है क्योंकि एक से लेकर के आप यानी जैसे पीएचडी तक आपने ग्रेजुएशन किया है, आपने पीएचडी तक अपनी शिक्षा ग्रहण की है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि एक से लेकर के आप पीएचडी तक उसको परखें, ठीक है, ऐसा कभी नहीं होता है। फिर सिलेबस जारी करने का मतलब क्या होता है? आप यहाँ तो सीधा ही लिख देना चाहिए कि भाई आपको कहीं से कुछ भी पूछा जा सकता है, ऐसा कभी नहीं होता है प्यारे विद्यार्थी। हर एग्जाम का एक बहुत अच्छा सिलेबस होता है। दूसरा, जब भी कोई एग्जाम्स का पेपर आता है, जब उसका पेपर को तैयार किया जाता है तो एक बहुत अच्छे विषय विशेषज्ञ उस पेपर को तैयार करते हैं या करने चाहिए, क्योंकि आपने देखा होगा कि rpsc में ऐसे मुद्दे बहुत कम आते हैं कि आउट ऑफ सिलेबस प्रश्न आया, ऐसा वहां कभी नहीं आता है, क्योंकि उनका जो बोर्ड का जो मतलब विषय विशेषज्ञ होते हैं वो बड़े अच्छे स्ट्रोंग होते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। और जो rssb है इसके भी अच्छे ही होंगे, लेकिन ये बात बिल्कुल बेतुका और गलत है कि कहीं से भी प्रश्न आ सकता है। इससे आप क्या साबित करना चाहते हैं, विद्यार्थियों को क्या आप दबाव डालना चाहते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता है। इसके लिए भी जो प्यारे विद्यार्थी हैं उनको बहुत लॉस हुआ है, क्योंकि विद्यार्थी जब भी पढ़ता है तो सामने एक सिलेबस को रख करके पढ़ता है और एक अच्छे ऑथर्स की जब बुक पढ़ता है तो वो भी अकॉर्डिंग टू सिलेबस होती है, तो इन सब चीजों को ध्यान में रख करके वो पढ़ता है। तो ऐसा नहीं है कि आप उसको जहाँ से चाहे वहाँ से पूछ ले, या ऐसे भी नहीं है कि जूनियर अकाउंटेंट की तरह कि साहब तेईस परसेंट ही डिलीट कर दिए गए, बहुत भयंकर लॉस होता है विद्यार्थियों को इस चीज का। लेकिन बोर्ड वाले क्या जाने इस चीज को कि तेईस परसेंट का लॉस से कितना नुकसान हुआ है, विद्यार्थियों को इतना लॉस होता है इस चीज से कि बोर्ड कभी खुद के ऊपर इसको लेकर के देखेंगे तो बोर्ड को पता चलेगा कि वास्तव में इसका कितना नुकसान होता है। ये चीजें बहुत मायने रखती हैं। दस परसेंट भी डिलीट होना बहुत अपने आप में बहुत बड़ा मतलब चैलेंजिंग एक बोर्ड के सामने बनता है कि तेईस परसेंट आप डिलीट कर रहे हैं, इकतालीस परसेंट आउट ऑफ सिलेबस आ रहे हैं, तो ये बात विद्यार्थियों के हित में अच्छी नहीं होती है। विद्यार्थियों के हित में तभी अच्छी होगी विद्यार्थी कि अकॉर्डिंग टू सिलेबस आए और आप जितना सिलेबस है उसमें से अच्छे प्रश्न पूछिए, विद्यार्थियों को कोई आपत्ति नहीं है। पेपर का जो लेवल है वो आप अच्छा पूछिए, हमें कोई आपत्ति नहीं है। तो ये सारी चीजें बहुत मायने रखती हैं विद्यार्थियों के लिए, क्योंकि विद्यार्थी बेचारा कितनी दूर से आता है, लाखों रुपए खर्च करता है बेचारा, जयपुर जैसे महँगे शहर में रहता है, उनको कमरा किराया तक नहीं मिलता है, नमकीन खा करके वो सुबह छह छह सात सात घंटे तक क्लासें लेते हैं, भूखा प्यासा बैठा रहता है, ठीक है। और जब पता लगता है कि पेपर इतना घटिया लेवल का आ गया है या पेपर इतना आउट ऑफ सिलेबस आ गया है, तो उससे बच्चों की जो आत्माएँ हैं उनमें बहुत मतलब तीखा एक आवाज निकलती है जो कि अपन सब लोगों के लिए बहुत नुकसानदायक होती है। तो इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए बोर्ड अध्यक्ष जी की बात करें, rssb की बात करें, चाहे rpsc की बात करें, तो विद्यार्थियों को कभी भी सोशल मीडिया में आप ये नहीं बोले कि जहाँ से आप पढ़ के आए हैं वहाँ से कुछ भी प्रश्न आ सकता है, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है विद्यार्थी। और बोर्ड का एक बार फिर बहुत बहुत आभार और भजनलाल सरकार जी का भी बहुत बहुत आभार, जिन्होंने सीटी में और जो बहुत सारे संगठन थे उन्होंने भी इसमें बहुत मेहनत की। उन सब बड़े भाइयों का, छोटे भाइयों का, सबका भी बहुत आभार। बहुत सारे जो विषय विशेषज्ञ थे उन्होंने भी ट्वीट के माध्यम से और सोशल मीडिया के माध्यम से अपनी बात बोर्ड तक पहुंचाई, सरकार तक पहुंचाई। तो उन सभी शिक्षक गणों का और विद्यार्थियों का, युवा छात्र नेताओं का, संगठनों का, बोर्ड अध्यक्ष का, सरकार का, सभी का बहुत बहुत आभार। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।